है गाई सोगत मेरे चैनल इंट्रेडिक गाईट शिवांच भसीन पेश हो गाईज आज हम बात करने वाले हैं 24 जून के लिए कौन से से 5 शेयर आप अपनी मार्केट वॉच पर रखके चलिएगा जिसे आप जब मार्केट खुलेगी तो इन 5 शेयर को ट्रैक कर सकते हैं और जो मैं टागेट और स्टॉप लॉच बाया सेल बताऊंगा आप उसके बेसेस में अपना खुद का ट्रेड ले सकते हैं हर दिन गाइस ये जो मैं शेयर करता हूँ आपके साथ मैं हर दिन आपके साथ शिर करता हूँ कि अगले दिन मार्केट में कौन से कौन से स्टॉक भाए करके चल सकती है जिसका परफेक्ट टागट स्टॉप लॉस आपको दिया जाता है जार्ट को देखके basis में, आपके लिए मैंने कल एक रीडियो भी बनाई थी, जिसमें मैंने आपको पांच येर ऐसे भी बताय थे, तो अगर आप हफता है, या दो हफता भी उसे hold करके रखेंगे, चैफ फ्यूचर है आप उसे लेकर रखेंगे, तो आपको नहीं पहुच पाया, जिसकी वज़े से हम उसे buy कर सकते हैं, तो उसे हम अभी ignore कर देते हैं, अगर आपको जानना है कि ये market जो 140 point उपर चली जाती है, फिर 100 point नीचे गर जाती है ये किस वज़े से हो रहा है क्यों उपर से selling आ जाती है, और नीचे जाके click करेंगे तो, उस पर मैंने Nifty Bank Nifty पर आपको clearly trend lines के basis पर A to Z समझा दिया है कि किस level पर अगर ये पहुचे तो आपको short करना है किस level पर पहुचे तो आपको buy करना क्या target है, क्या stop loss है पूरे अच्छे से explaining कर रहा है आपको Nifty Bank Nifty के बारे में, तो उस वीडियो को जाके जरूर दिखेगा, description पर भी link है, उस पर जाके click कर सकते हैं, सबसे बहले हम 24 जून की बात करें, तो 24 जून पर हम 5 share ऐसे जो रखने वाले हैं market watch पर और इसको आप buy या sell करके भी चल सकते हैं part stocks किसकी बात कर रहा हूँ Adani Ports, DBL यानि की Dilip Biltcon, Bajaj Finance SBI और BEML, इसमें से एक future and option में नहीं है, यानि की DBL, तो हम ये 4 पे तो trade ले सकते हैं, पर guys, अगर DBL में, मैं आपको बता रहा हूँ, अगर DBL में एक reversal का sign दिख रहा है, अगर वो reversal का sign confirm हो जाता है, so अगर आप इसमें cash में भी buy करके चलेंगे, तो हम आपसे guarantee कह रहा हूँ, एक महिने के अंदर-अंदर यापको 100-120 points तक कभी return दे सकता है, DBL यानि की Dilip Biltcon, so इसमें हम वेट कर रहे हैं कल की confirmation के लिए यानि की Monday के लिए जैसा मुझे लगता है कि आजाएगा buy side में अदानी puts buy करने की सला दी जाएगी, अच्छा गासा हमने देखा कि market ने बहुत तेजी से गिरावच दिखाई है, पर ये अपने एक हम कह सकते हैं, जो support है उस support के ऊपर जाके close देने में तो हम 396 का ही रखेंगे 396 का आपको stop loss maintain करना है 407, 411 तक के भी targets आप expect कर सकते हैं अदानी puts के अंदर दिले बिल्ट कॉन buy करने की सला दी जाएगी 396 का आपका current market price है stop loss आप थोड़ा deep रख सकते हैं क्योंकि ये जो particular counter ये थोड़ा बहुत नीचे जाता है फिर वहाँ से reversal sign आके ये उपर की तरफ closing देने में काम्याब हो जाता है अभी intraday basis पे अगर हम बात करें तो 389, 386, 388 तक कभी आप stop loss maintain कर सकते हैं for target of 403 and 411 बजाज finance बजाज finance sell करनी के सला दी जाएगी आपको इसमें 1600 का आज हमने देखा था कि बजाज finance ने high मारा था वही से हमने अपने counter या अपने traders को shot की position initiate करावा दी थी क्योंकि मैं आपको अपनी पिछली वीडियो में भी बजाज finance का chart अच्छे से explain कर चुका हूँ कि ये एक channel के अंदर है और जो आज जिस तरीके से वह 3600 को टेस्ट करा वही से अपने clients को shot की position दे दी थी और 3550 का put भी बाय करवा दिया था और आज का low ये 3550 ही था अभी भी इसमें एक downside आ सकती है 3530 या 3500 तक की levels में भी ये जा सकता है आने वाले time में so आपको जो stop loss maintain करना है वह 3600 का ही करना है थोड़ा deep stop loss है थोड़ा far है पर target आपको अच्छे का से इसके अंदर मिल सकते हैं जैसा मुझे लगता है 3500 तक के भी targets आप sell करके इसमें earn कर सकते हैं SBI बहुत बढ़िया counter बहुत बढ़िया stock है Indocent Bank के बाद Union Bank ये जो दो bank है ये दो मेरे favorite bank है अभी इस expiry के लिए जो मुझे लगता है बहुत बहुत अच्छे का से return दे सकता है आज हमने आपको पहले भी अपनी videos में बताया था SBI Union Bank के बारे में उस पर भी हमने अपने clients को 77.5 की call बाय करवाई थी कुछ time हो गया था काम से कम चार्ज अपना दिन हो चुके है और उसका भी हमने देखा था कि target आज अच्छीव हो गयता है यानि कि उसमें अपकॉल में cash price पे 77.5 का target Union Bank अचीव कर दिया था उसके आज पास तो closing नहीं दे पाया जिसके वजह से मने market में गिरावट देखी थी पर मुझे लगता है कि यह 80 तक भी जा सकता Union Bank और Inducan Bank भी बहुत बड़ी account है उसके बाद आता है SBI SBI हमने देखा कि 349.5 के आसपा जाके इसने closing दी है मेरे लिए best talk कब होगा जब यह 350 के उपर निकलता है उसके उपर trade करने की कोशिश करता है 350 SBI के लिए बहुत बार hurdle बन चुका है तो मैं आपसे यही चला लूँगा मुझे लगता है कि आप शायद SBI यहां से भी targets हम expect कर सकते हैं अगर intraday ना हो तो शायद दो दिन में भी target आ जाए stop loss आपको 345 का maintain करना होगा BEML बहुत बढ़िया counter है मुझे लगता है कि यहां पर एक reversal मुझे देखने को मिल गया charts के अंदर so एक best counter के दौर में हम एक BML को चुन रहे हैं मुझे लगता है कि अगर आपको इसमें थोड़ी बहुत dip मिलती है तो आप उस dip पे इस BML को buy करके चल सकते है for a target of 3, 839 and 846 stop loss थोड़ा दीप है क्योंकि इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ lower levels पर अगर आपको मिलता है तो आप इसमें एक buy position को initiate कर सकते है counter बढ़िया है और मुझे लगता है यह आपको छे returns दे सकता है इसे आपके लिए regularly हर दिन market watch पे रखने के लिए 5 stocks with a target stop loss और buy और sell लेकर आने वाला हूँ मैं और हमेशा लेकर आते रहता हूँ तो इस channel के साथ जुड़ी रहीएगा जिसे आप intraday basis पे अपने stocks को खुद analyze करके market में पैसा कमा सकते है और अगर आपको nifty bank nifty की पूरी information चाहिए कि किस तरीके से यह June expiry में भी trade कर सकता है तो आप इस i button को जाके click कर दीजे तुरंत यहाँ पर आपको i button दिख जाएगा और description पे भी link है सबसे पहले ही आपको link बिक मिल जाएगा वहाँ पर जाके आप उस पे click करके सारी की सारी information पालेंगे मैं आपसे मिलता हूं नहीं अगली वीडियो के साथ signing off शेवान शेपसीन